Welcome back to mission success. तो आज हम पढ़ेंगे 2021 में जितने भी चर्चित निधन रह चुके हैं उन सब के बारे में, और इन चर्चित निधन से हम सारी इनसे रिलेटेड सारी डिटेल जानकारी देखेंगे कि कौन किस कार्य क्षेत्र से संबंधित है, किन की क्या उपलब्धियां हैं, उन सब के बारे में हम डिटेल में आज पढ़ने जा रहे हैं। तो ये सब हम याद करेंगे विद ट्रिक, ताकि जब आपके एग्जाम में इससे रिलेटेड कोई क्वेश्चन आए तो ईजिली आपके माइंड में उसका आंसर आ जाए, आप कनेक्ट कर पाएँ कि किसका आंसर क्या है। तो चलिए बिना टाइम को वेस्ट करें स्टार्ट करते हैं। और अगर स्टार्ट करने से पहले अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो चलिए स्टार्ट करें। देखिए, पहले हैं जनरल बिपिन रावत। तो जनरल बिपिन रावत जो है वो क्या थे? वो एक सैन्य अधिकारी थे और इनका निधन कब हुआ? 8 दिसंबर 2021 में एक हेलीकॉप्टर दुर्घटना में इनका निधन हो गया। आइए चलिए इनकी उपलब्धियों के बारे में देखें। तो 2016 में 27वां सेना प्रमुख नियुक्त किया गया था इन्हें, तथा 1 जनवरी 2020 को देश का पहला सीडीएस इनको बनाया गया था। तो जनरल बिपिन रावत से रिलेटेड बहुत ही लेटेस्ट न्यूज़ है, अभी हाल फिलहाल की ही घटना है, तो इनके बारे में तो आप सभी जानते होंगे, ज़्यादातर लोगों को सबको पता होगा। तो यहाँ पे इंपॉर्टेंट ये हो जाता है कि क्वेश्चन ऐसे भी आ जाए कि देश का पहला सीडीएस किसको बनाया गया, तो याद रखिएगा जनरल बिपिन रावत जी को। तो मुझे नहीं लगता यहाँ पे किसी ट्रिक की ज़रूरत है, तो ये तो हाल फिलहाल की घटना है, आपको ईजिली याद रहेगी। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। अगला है आर्क बिशप डेसमंड टूटू। तो ये कौन है, किस कार्य क्षेत्र से संबंधित है? तो ये एक समाज सुधारक हैं। क्या है ये? एक समाज सुधारक हैं। आइए इनकी उपलब्धियों के बारे में जानते हैं। तो दक्षिण अफ्रीका में रंग भेद के खिलाफ संघर्ष करने वाले और नोबेल शांति पुरस्कार उन्नीस सौ चौरासी में इनको नोबेल पुरस्कार मिला था, उस, उससे सम्मानित उन्हें 2005 में भारत में गांधी शांति पुरस्कार से भी सम्मानित किया गया था। तो आइए देखते हैं कि हमको कैसे पता चले एग्जाम में कि आर्क बिशप डेसमंड टूटू जो है वो समाज सुधारक है। बिना याद करें हम कैसे इसको कनेक्ट कर सकते हैं। तो देखिए यहाँ से आपने वर्ड ले लिया देश। देश कैसा साउंड कर रहा है? देश जैसा साउंड कर रहा है ना। तो और यहाँ से हम वर्ड ले लेंगे समाज। हम्म तो याद करने के लिए सिर्फ आप ऐसे कनेक्ट कर सकते हैं कि जब हम किसी देश में होते हैं तो हमें उस समाज के रूल्स रेगुलेशन को फॉलो करना पड़ता है, है ना। तो हमारे देश में या किसी के भी देश में हमें समाज के अनुसार ही रहना पड़ता है, उसके रूल्स रेगुलेशन को फॉलो करते हुए। तो हर देश में सबको समाज के अकॉर्डिंग ही रहना पड़ता है। तो देश आएगा तो देश आ जाएगा और देश आएगा तो ऐसे कनेक्ट हो जाएगा आपका कि हम किसी भी देश में हो, हमें उस देश में जो समाज है उसके अकॉर्डिंग ही चलना पड़ता है। तो देश और समाज को आप इस तरह से कनेक्ट कर सकते हैं। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट है जस्टिस जी डी नानावटी। तो ये किस कार्य क्षेत्र से संबंधित है? ये एक न्यायाधीश है। आइए इनकी उपलब्धियों के बारे में जानें। तो देखिए सर्वोच्च न्यायालय के पूर्व न्यायाधीश रह चुके हैं। उन्नीस सौ चौरासी के सिख विरोधी दंगों और वर्ष 2002 के गोधरा दंगों की जांच के लिए बनाए गए जांच आयोग के अध्यक्ष भी रह चुके हैं। तो अब इसको कनेक्ट कैसे करें? देखिए यहाँ से आपको वर्ड लेना है नाना।
पहले के टाइम में क्या होता था, फैमिली में जो नाना होते थे, जो दादा होते थे, है ना, नाना दादा वगैरह, यही लोग फैमिली के डिसीजन लेते थे, है ना, यही न्याय करते थे फैमिली में। कुछ भी इशू हो जाए, कोई प्रॉब्लम हो जाए, किसी का किसी से लड़ाई हो जाए, तो इनको ही राइट होता था कि भाई यही डिसीजन लेंगे नाना और दादा लोग जो होते थे। तो यहाँ से जब आप नाना वर्ड देखेंगे, आप यहाँ पर न्याय से पहुँच जाएंगे, तो आपको पता चल जाएगा कि अगर आगे जैसे जस्टिस वर्ड नहीं दिया है, सिर्फ जी टी नानावटी ही दे दिया, तो फिर आप कैसे पहुँचेंगे। तो यहाँ से नाना वर्ड देख के आप ईजिली न्याय तक पहुँच जाएंगे। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। अगला है एम शारदा मेनन। तो ये कौन है? ये एक मनोचिकित्सक हैं। आइए इनकी उपलब्धियां देखें। तो ये भारत की पहली महिला मनोचिकित्सक हैं। ओके, याद रखिएगा, भारत की पहली महिला मनोचिकित्सक हैं ये। और उन्नीस सौ बानवे में इनको पद्म भूषण से भी सम्मानित किया जा चुका है। यहाँ पे दो इंपॉर्टेंट फैक्ट है, एक ये कि भाई ये पहली महिला मनोचिकित्सक कौन है, ऐसे भी क्वेश्चन आ सकता है, तो एम शारदा मेनन है। और ये क्या है, मनोचिकित्सक है। तो यहाँ पे आपको कनेक्ट करने के लिए बहुत ईजी है कि यहाँ पे मेनन जो है मन जैसा साउंड कर रहा है और मनोचिकित्सक क्या है ना, ये मन का अध्ययन करने वाले जो होते हैं। तो यहाँ से मन, यहाँ से मन, मन मन कनेक्ट हो जाएगा, आप इजीली आंसर तक पहुंच जाएंगे। चलिए अगला देखें। अगला है नोवी कपाड़िया। तो नोवी कपाड़िया किस कार्य क्षेत्र से रिलेटेड है? तो ये खेल से रिलेटेड है। आइए इनकी उपलब्धियां देखेंगे ये कौन है। तो भारतीय फुटबॉलर, भारतीय फुटबॉल का इंसाइक्लोपीडिया नाम से प्रसिद्ध कमेंटेटर हैं। ओके, भारतीय फुटबॉल के इंसाइक्लोपीडिया नाम से प्रसिद्ध कमेंटेटर हैं। तो यहाँ पे अब हम कनेक्ट कैसे करेंगे? तो यहाँ पे आप खेल वर्ड से नहीं, यहाँ पे आप कमेंटेटर वर्ड से कनेक्ट कर सकते हैं। किस वर्ड से कनेक्ट कर सकते हैं? कमेंटेटर वर्ड से। देखिए यहाँ से कमेंटेटर वर्ड ले लीजिए, यहाँ से आपको कनेक्ट करवाऊंगी ना तो ईजिली अगर ये भी पूछ लिया किस कार्य क्षेत्र से, तो आप खेल तक तो ईजिली पहुंच जाएंगे। यहाँ से देखिए कमेंट है, तो हमें ये बताइए किसी पे कमेंट करना नेगेटिव सेंस में किसी पे कमेंट करना चाहिए कि नहीं? नहीं करना चाहिए ना किसी पे कमेंट। तो हमें किसी पे कमेंट नहीं करना चाहिए, ये बात याद रखिएगा। तो यहाँ से हमने वर्ड क्या ले लिया, नो। हमें किसी पे कमेंट नहीं करना चाहिए, यानी कि नो, नो मतलब कमेंट नहीं करना चाहिए। ऐसे आप कनेक्ट करने के लिए कर सकते हैं। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। अगला है मन्नू भंडारी। तो मन्नू भंडारी हैं कौन? तो देखिए मन्नू भंडारी एक लेखिका हैं। आइए इनकी उपलब्धियों के बारे में जानें। तो इनकी उपलब्धियां देखते हैं। प्रसिद्ध लेखिका एवं कथाकार 2008 में व्यास सम्मान, ये कहानी ये भी उपन्यास जो था इनका, इससे सम्मानित है। और राजस्थान संगीत नाटक अकादमी पुरस्कार 2001-2 में इनको ये पुरस्कार भी मिला है। तो देखिए मन्नू भंडारी को अब आप लेखिका हैं, ये वैसे बहुत फेमस सी बात है, लेकिन अगर आपको कनेक्ट करना हो तो कैसे कर सकते हैं। डायरी कैसे साउंड कर रहा है, डायरी जैसे साउंड कर रहा है ना ये डायरी, डायरी। तो डायरी पे क्या करते हैं हम, लिखते हैं, लिखते हैं मतलब लेखिका, लिखना और लेखिका इस तरह से कनेक्ट हो जाएंगे। चलिए अगला देखते हैं।
नेक्स्ट है कल्याण सिंह। नेक्स्ट क्या है? कल्याण सिंह। तो कल्याण सिंह क्या है? एक राजनीतिज्ञ। क्या है? एक राजी राजनीतिज्ञ। देखिए इनकी उपलब्धियों के बारे में जानते हैं। तो उत्तर प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री रह चुके हैं, राजस्थान व हिमाचल प्रदेश के पूर्व राज्यपाल रह चुके हैं। हम्म, तो कल्याण सिंह को राजनीतिक है, इसको कैसे कनेक्ट करना है? देखिए जैसे ही कोई नेता होता है, राजनीति से जुड़ता है जब कोई, तो सबसे पहले वो क्या बात करता है कि हम तो भाई देश का क्या करेंगे, कल्याण करेंगे। हम देश का क्या करेंगे, कल्याण करेंगे। तो कल्याण देखते ही आपके माइंड में आना चाहिए कल्याण किसका होगा, देश का होगा। और कौन करता है, जो राजनीति से जुड़ा होता है। तो राजनीति में आते ही सबसे पहले सब कहते हैं क्या कि देश का हम कल्याण करेंगे। इस तरीके से अगर आ जाए कल्याण सिंह कौन है, तो वो एक राजनीतिज्ञ है। क्या है? एक राजनीतिज्ञ। ओके, नेक्स्ट देखते हैं। अगला है पद्मा सचदेव। अब पद्मा सचदेव कौन है? तो इनका कार्य क्षेत्र है, ये एक महिला कवयित्री हैं। आइए इनकी उपलब्धियों के बारे में जानें। तो पद्मश्री अवार्ड जिनको 2021 में मिला था, उस पुरस्कार से इनको सम्मानित किया गया है तथा डोगरी भाषा की पहली आधुनिक महिला कवयित्री हैं ये। ठीक है, साहित्य अकादमी पुरस्कार भी इनको मिला है मेरे क, मेरे कविता मेरे गीत के लिए। अब देखिए इसको कनेक्ट कैसे करना है महिला कवित्री को। तो देखिए कभी-कभी बहुत लोग ना सच बोल नहीं पाते हैं सामने से, मजबूरी होती है, कोई कुछ होता है, तो फिर क्या होता है उसको हम कविता के माध्यम से बोलते हैं, कविता के माध्यम से उस सच को फिर प्रस्तुत किया जाता है। तो कभी-कभी जब सच बोल नहीं पाते तो उसको कविता के माध्यम से बोला जाता है ना। कविता में सारी बातें सच सच लिखी होती हैं, कविता के माध्यम से उस चीज़ को एक्सप्लेन कर दिया जाता है। आप याद करने के लिए इस तरह से इसको कनेक्ट कर सकते हैं, सच और कवित्री। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट है ओ एम नाम्बियार। तो इनका कार्यक्षेत्र क्या है? इनका कार्यक्षेत्र है कि ये एक एथलीट कोच हैं। आइए इनकी उपलब्धियों के बारे में जानें। तो भारत की महान धाविका पीटी उषा के ये कोच रह चुके हैं और द्रोणाचार्य पुरस्कार और पद्मश्री पुरस्कार से भी इनको सम्मानित किया गया है। अब यहाँ पे देखिए इसको कनेक्ट कैसे करना है। यहाँ पे आपने वर्ड लिया लेट, है ना, यहाँ से वर्ड ले लीजिए यार। जब भी दो दोस्त मिलते हैं तो क्या करते हैं, ज़्यादातर एक लेट ही हो जाता है। जब एक लेट हो जाता है तो क्या बोलते हैं, अरे यार कितना लेट कर दिया, अरे यार, यहाँ से वर्ड लिया, अरे यार कितना लेट कर दिया। तो लेट यानी लेट, यार मतलब वही दोस्त को बोलते हैं अपने, तो अरे यार कितना लेट कर दिया। इस तरह से आपका ये दोनों आपस में कनेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन अगर आता है ओ एम नाम्बियार कौन है, तो यार देखते ही आपको याद आना चाहिए, यार मतलब लेट यानी एथलीट, ओके, एथलीट कोच है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। अगला है वासु परांजपे। तो वासु परांजपे किस कार्य क्षेत्र से संबंधित हैं? तो देखिए ये एक क्रिकेट कोच हैं। ओके, आइए इनकी उपलब्धियों के बारे में जानें। तो सुनील गावस्कर, दिलीप वेंगसरकर, सचिन तेंदुलकर जैसे दिग्गज क्रिकेटर को निखारने वाले ये कोच हैं। इनका नाम क्या है? वासु परांजपे। तो देखिए अब हम कैसे कनेक्ट करना है। देखिए जब क्रिकेट गेम टीम हमारी खेलती है, जब भारत की क्रिकेट टीम खेलती है या किसी भी कंट्री की आप ले लीजिए क्रिकेट टीम खेलती है, तो क्या करते हैं, अपने देश को जिताने के लिए अपने प्राण लगा देते हैं, राइट। जब क्रिकेट होता है तो सारी टीम्स क्या करती हैं, अपने देश को जिताने के लिए अपने प्राण लगा देती हैं। प्राण जपे का यहाँ से प्राण वर्ड लेंगे आप, तो यहाँ से क्रिकेट मैच का क्रिकेट ले लीजिए, तो क्रिकेट में आपको होगा कि जब मैच खेलते हैं तो अपने प्राण लगा देते हैं उस मैच को जीतने के लिए, राइट। तो क्रिकेट प्राण, प्राण जपे, प्राण देखते ही आपको क्रिकेट वर्ड कनेक्ट हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। अगला है वीरभद्र सिंह। अब वीरभद्र सिंह किस कार्य क्षेत्र से रिलेटेड है? तो देखिए ये एक राजनीतिज्ञ है, ठीक है। इनकी उपलब्धियां देख लेते हैं। तो हिमाचल प्रदेश के छह बार मुख्यमंत्री रह चुके हैं ये। कौन? वीरभद्र सिंह। अब इसको कनेक्ट कैसे करना है? देखिए पहले राजा महाराजा जो होते थे, यहाँ से लीजिए राज, राजा महाराजा जो होते थे वो कैसे होते थे? बहुत वीर होते थे। इतने वीर होते थे तभी तो राज कर पाते थे ना। तो वीर यहाँ से वर्ड देखेंगे आप तो आपको राजा महाराजा इससे कनेक्ट होना चाहिए। वीर कौन होते थे? राजा महाराजा बहुत वीर होते थे, तभी वो इतने बड़े बड़े साम्राज्य स्थापित कर पाते थे, उस पर राज कर पाते थे। ओके, इस तरह आप इसे कनेक्ट कर सकते हैं। और सबसे इंपॉर्टेंट बात यहाँ ये भी आप याद रखेंगे कि ये छः बार मुख्यमंत्री रह चुके हैं। कौन से स्टेट के? तो हिमाचल प्रदेश के। ओके, चलिए अगला देखें। तो दिलीप कुमार, यहाँ पे तो किसी ट्रिक की आपको ज़रूरत नहीं होगी, दिलीप कुमार जी को तो सभी जानते हैं। तो ये कौन है? ऑब्वियसली ये एक अभिनेता है। आइए इनकी उपलब्धियां देख लेते हैं। तो बॉलीवुड के ट्रेजेडी किंग है, प्रॉपर्टी के रह चुके हैं ये ट्रेजेडी किंग बॉलीवुड के। और उनका असली नाम क्या था? तो उनका असली नाम क्या था? मोहम्मद यूसुफ खान। उन्होंने वर्ष 1944 में ज्वार भाटा फिल्म से अपने करियर की शुरुआत की थी और उनकी अंतिम फिल्म उन्नीस सौ अट्ठानवे में आई किला। उन्होंने उन्नीस सौ चौरानवे में दादा साहेब फाल्के पुरस्कार से भी उनको सम्मानित किया गया था। केंद्र सरकार द्वारा 2015 में पद्म विभूषण तथा उन्नीस सौ इक्यावन में, इक्यानवे में पद्म भूषण से इनको सम्मानित किया गया था। तो ये सब इनकी इतनी सारी उपलब्धियां आपको पता है, यहाँ पे तो आपको किसी भी ट्रिक की ज़रूरत नहीं होने वाली है। चलिए इसलिए अगला देखते हैं। तो केशव दत्त, अब देखिए केशव दत्त कौन है? तो ये हॉकी खिलाड़ी हैं। चलिए इनकी उपलब्धियां जानें। तो 1948 व उन्नीस सौ बानवे, बावन, सॉरी, उन्नीस सौ बावन में ओलंपिक गोल्ड मेडलिस्ट भारतीय टीम के सदस्य 2019 मोहन बगान रत्न से सम्मानित पान, सम्मान पाने वाले पहले गैर फुटबॉलर बन गए। तो देखिए केशव दत्त कौन है? एक हॉकी खिलाड़ी हैं, ठीक है। और इनकी उपलब्धियों में जैसा कि हमने जाना कि 1948 से उन्नीस सौ बावन ओलंपिक गोल्ड मेडलिस्ट रह चुके हैं। अब इसको हमें कनेक्ट कैसे करना है? तो यहाँ से हमने वर्ड लिया शव। जैसे किसी का शव देखो तो मुंह से क्या निकलता है? हो, ये क्या हुआ, हो ये क्या हुआ, राइट। तो किसी का शव देखते ही मुंह से एकदम हो निकलता है। इस तरह आप इसको याद कनेक्ट करने के लिए कनेक्ट कर सकते हैं। चलिए नेक्स्ट देखें। तो नेक्स्ट है नन्नू नंदू नाटेकर। तो नन्नू नंदू नाटेकर किस कार्य क्षेत्र से संबंधित है? ये एक बैडमिंटन खिलाड़ी हैं। इनकी उपलब्धियों के बारे में जानते हैं। तो 1956 में अंतर्राष्ट्रीय खिताब जीतने वाले पहले भारतीय बने ये, ठीक है। 1956 में अंतर्राष्ट्रीय खिताब जीतने वाले कौन से भारतीय? ये पहले भारतीय बने। अब इसको हमें कनेक्ट कैसे करना है? देखिए यहाँ से आपने वर्ड लिया नाटक, नाटेकर कैसा साउंड कर रहा है, नाटक जैसा साउंड कर रहा है, राइट। तो जब बच्चों को सुबह सुबह उठाओ स्कूल जाने के लिए तो वो क्या करने लगते हैं, बेड पे लेटे लेटे ही नाटक करना शुरू कर देते हैं कि नहीं नहीं हमको स्कूल नहीं जाना है, हमको नींद आ रही है, ये वो वो। तो नाटक देखिए यहाँ से बेड वर्ड ले लीजिए, यहाँ से नाटक वर्ड ले लीजिए। तो बच्चों बच्चों को जैसे सुबह स्कूल के लिए उठाओ तो बेड पे लेटे लेटे उनके नाटक स्टार्ट हो जाते हैं स्कूल नहीं जाने के लिए। ओके, ऐसे आप कनेक्ट कर सकते हैं। अगला देखते हैं लक्ष्मी नंदन बोरा। अब कौन है ये? तो देखिए लक्ष्मी नंदन बोरा एक असमिया साहित्यकार हैं। आइए इनकी उपलब्धियों के बारे में जानें। तो पद्मश्री पुरस्कार से सम्मानित असमिया भाषा में एक प्रशंसित उप, उप, उपन्यासकार और लघु कथाकार लक्ष्मी नंदन बोरा ने पाताल, भैरवी और कायाकल्प सहित साठ से अधिक पुस्तकों की रचना की है। तो ये है एक असमिया साहित्यकार। अब देखिए ये जो साहित्यकार हैं, अब इनको हम कैसे रखें याद कि भाई ये एक साहित्यकार। तो यहाँ पे हमने वर्ड लिया लक्ष्मी। लक्ष्मी से हम क्या रिलेट करते हैं, जैसे हम बोलते हैं ना हमारे घर में लक्ष्मी आ जाए, लक्ष्मी आ जाए, तो उससे क्या मीनिंग है कि मतलब पैसे आ जाए, इसी से कनेक्ट करते हैं ना हम। तो सभी चाहते हैं कि हमारे घर में पैसे आ जाए, यानी कि हमारे घर में लक्ष्मी आ जाए। तो यहाँ से असमिया का अस वर्ड ले लीजिए, अस मतलब आस। तो सब ये आस लगाते हैं आज के टाइम में कि हमारे घर में लक्ष्मी आ जाए। सबको क्या आस रहती है कि हमारे घर में लक्ष्मी आ जाए। इस तरह से आप इसे कनेक्ट कर सकते हैं। नेक्स्ट है डिग्गो सिंह, ठीक है। तो अब देखिए डिग्गो सिंह कौन है, तो डिग्गो सिंह एक बॉक्सर है। आइए इनकी उपलब्धियां जानें। तो एशियाई खेलों में स्वर्ण पदक विजेता रह चुके हैं ये डिग्गो सिंह। अब इसे कनेक्ट कैसे करना है, यहाँ से वर्ड लिया बॉक्स, हम्म बॉक्स में कुछ रखते हैं, राइट, बॉक्स लिया और यहाँ से डिग कैसा साउंड कर रहा है, डिग्गी जैसा। तो डिग्गी में भी तो सामान वगैरह रखा जाता है, वो भी एक बॉक्स की तरह ही तो होती है, है ना। तो डिग्गी और बॉक्स, इस तरह से आप इसको कनेक्ट करने के लिए इस तरह कनेक्ट कर लीजिए, ठीक है। नेक्स्ट है वी कल्याणम। तो वी कल्याणम कौन है, ये एक क्रांतिकारी हैं। आइए इनकी उपलब्धियां देखें। तो महात्मा गांधी के पर्सनल सेक्रेटरी रह चुके हैं तथा भारत छोड़ो आंदोलन से ये जुड़े हुए थे। अब हमें इन्हें कनेक्ट कैसे कनेक्ट कैसे करना है, तो देखिए <clears throat> कल्याण, यहाँ से वर्ड लिया हमने कल्याण, ओके, कल्याण कल्याण वर्ड ले लिया। अब जब कोई देश का या समाज का कल्याण करना चाहता है और उसको नहीं करने दिया जाता ऐसा, उसको जैसे रोक लगा दी जाए, तो वो क्या सोचता है, अब मैं क्रांति लाऊंगा, अब मैं एक क्रांतिकारी बनूंगा। ऐसे आपको कनेक्ट करने के लिए सिर्फ मैं ऐसे पढ़ा रही हूँ, आप कनेक्ट कर सकते हैं कि अब क्या करूँगा मैं, अब एक क्रांति आएगी समाज में या देश में, अब मैं एक क्रांतिकारी बनूंगा। तो कल्याण लाने के लिए हमारे देश में समाज में क्या बन जाता है, एक क्रांतिकारी बन जाता है। ऐसे करके आप इसको कनेक्ट कर सकते हैं।
नेक्स्ट है मिल्खा सिंह, इनको भी किसी ट्रिक की ज़रूरत नहीं है, आप जानते ही होंगे सारे। तो ये क्या हैं, ये एक धावक हैं। ओके, आइए इनकी उपलब्धियां देखें। तो इनको फ्लाइंग फ्लाइंग सिख के नाम से भी जाना जाता है, बहुत फेमस है फ्लाइंग सिख के नाम से भी। ऐसे पूछा जा पूछा जा सकता है कि फ्लाइंग सिख किसे कहते हैं, ऑप्शन आ सकते हैं चार, उनमें से याद रखिएगा मिल्खा सिंह को फ्लाइंग सिख के नाम से भी जाना जाता है। तो देखिए ये एक धावक हैं, तो इसमें ट्रिक की तो ज़रूरत है नहीं, आपको ईजिली ऐसे ही याद रहेगा। अगला देखते हैं प्रोफेसर एम एस नरसिम्हन, ये क्या है? तो ये एक प्रसिद्ध गणितज्ञ हैं, याद रखिएगा। आइए देखें इनकी उपलब्धियां। तो शांति स्वरूप भटनागर पुरस्कार से इनको सम्मानित किया गया है तथा प्रथम भारतीय किंग फैजल इंटरनेशनल प्राइज जीतने वाले भी ये प्रसिद्ध गणितज्ञ रह चुके हैं। अब हम इसको कैसे कनेक्ट करें कि भाई हमें याद रहे कि ये कौन है। यहाँ से आपने वर्ड ले लिया गणित, और तो कुछ ले ही नहीं सकते, यहाँ से गणित ही लेंगे, है ना। तो गणित वर्ड यहाँ से हमने ले लिया। अब यहाँ से सिम्हन में से अगर आप ये म हटा दें थोड़ी देर के लिए तो ये सिन सिन साउंड करेगा ना, सिन सिन तो कुछ होता नहीं, साउंड साइन सॉरी साइन के जैसा साउंड करेगा। तो गणित में बहुत सारे साइंस होते हैं, राइट, जैसे कि प्लस का साइन, माइनस का साइन, इस तरह के साइंस होते हैं ना। तो जो नरसिम्हन है तो पीछे में से अगर म हटाएंगे तो वो साइन का साउंड देगा आपको, साइन का साउंड देगा, तो आपको गणित में पता ही है माइनस का साइन होता है, प्लस का साइन होता है, ऐसे आप दोनों को इजीली कनेक्ट कर पाएंगे। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट है श्रवण राठौर। तो श्रवण राठौर हैं कौन? ये एक संगीतकार हैं। आइए देखें इनकी उपलब्धियां। तो आशिकी, हम हैं राही प्यार के, परदेसी, राजा हिंदुस्तानी जैसी फिल्मों के लिए हिट गाने की रचना की है इन्होंने। तो अब देखिए इसको कैसे कनेक्ट करना है, तो वेरी इजी। श्रवण यानी सुनना, संगीत तो संगीत सुनना तो सबको ही पसंद है, तो यहाँ से श्रवण और यहाँ से संगीत दोनों इजीली आपस में कनेक्ट हो जाएंगे। So thanks for watching guys. ये पार्ट वन है, बहुत जल्दी इसका पार्ट टू भी आएगा। तो आपको वीडियो कैसी लगी हमको कमेंट में कमेंट करके बताइएगा ज़रूर। और अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब किए बिना मत जाइएगा, अभी अभी चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर भी कर दीजिएगा अच्छी लगे सो। So thanks for watching, thank you.